एक्सरसाइज टैन एफ कुरिशन नंबर सिक्स कुरिशन नंबर सिक्स में हम से यह कहा जा रहा है अगार आइफ द टाउन एफ द फिटीन जिरो शिक्स यानी के एक कार अगार टाइं में एक टाउन में फिटीन जिरो शिक्स आफर ट्रैक लिए फजुट फॉर और जुटन टाऊंट प्ता रहे हैं के फॉर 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 आर्ज find the time the car started its journey आपको ये बताना है कि इसकर departure time क्या था यानि कि इस time पे car ने अपनी journey start की थी वो time क्या है सबसे बहले हम इसका जो formula है departure time record करने का उसको हम यहाँ पर apply करेंगे departure time is equal to arrival time minus journey अब यहाँ इसके अंदर आप values place कीजए arrival time है 15 06 minus journey 4 hours plus 1 over 4 hours 4 hours हो जैसे कि आपको पता है कि यह हम यू लिखते है 1 over 4 means एक hour में हमाई पास 60 minutes होते हैं इसको आप 4 से divide कर दीजाए आपके पास answer आजाएगा 15 minutes यानिके 4 hours 15 minutes और इसको हम कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं 4 hours 15 minutes तीके अब हम इन दोनों values को minus करेंगे minutes के नीचे minutes के नीचे minutes के नीचे minutes करेंगे जब हम इसकी subtraction perform करेंगे तो आप यह देख सकते हैं कि यहाँ 6 है यहाँ 5 है यहाँ 0 है यहाँ पर मैं calculation perform करने के लिए यहाँ से borrow लूँगी यानिके 1 hour borrow करूँगी यानिके 60 minutes add करूँगी सबसे पहले में 15 0 6 में जो answer आएगा मेरे पास हो आएगा 6 6 15 यानिके अब जो calculation perform होगी वो कुछ इस तरह से होगी 15 6 6 minus 0 4 15 अब हम minus करेंगे 6 में से हम 5 निकालेंगे हमाया पास answer आएगा 1 5 यहाँ जब आपने borrow किया था तो यह आपके पास यहाँ पर already यह कम हो गया था यानिके यह 14 हो गया था तो यह भी 14 है 14 में से 4 गया आपके पास answer आया 10 यह मैंने सब deduct यहाँ पर अभी गया है लेकि जिस वाद हम यहाँ से borrow करेंगे यहाँ से 1 hour deduct हो जाएगा और इस नासर आपके पास final answer आएगा वो आएगा 10 51 यह यह 10 बच के 51 मिनट यह इसका departure time था जब इसने अपना journey start किया था और इसका जो arrival time है वो है 15 06 इसमें से जब आपने 4 hours 15 minutes निकाले तो आया है आपके पास time अब हम बात करेंगे question number 7 की question number 7 में हमसे यह कहा जा रहा है according to our time table our coach was due to leave a station at 22.55 के time table के मुताविक एक coach को station को छोड़ देना था यानि कि station से चल देना था इस time पे यानि कि यह होगा इसका departure time जो के है 22.55 moreover this and arrived at its destination और इसके destination पे इसको पहुँचना था six five next day पे यानि कि next day छे बच के पांच मिनट पे उसको पहुँच जाना था अपने destination पे how long would the journey take इसमें हमसे दो चीज़े पूची गई है तो यह पूचा गया है कि इसकी journey कितने time की है यह इसका सफर कितने वक्त का है if the train actually arrive 35 minutes early और अगर train 35 minutes early arrive हो जाए 35 minutes early तो इसका arrival time क्या होगा यह दोनों चीज़े बतानी है आपने सबसे बहले हम यहाँ पर journey का जो formula है माई पास उसको लिखते है journey निकालने का जो formula है माई पास वो है journey is equal to arrival time minus destination time अब यहाँ से आप values प्लेस कीज़े यह आपके पास जो arrival time है वो है 6, 5, destination time 22, 15 0, 6, 0, 5, 22, 55 अब आप बहुर से देखें तो आपको यह नजर आएगा कि यह value है आपके पास छोटी इसलिए आपको इसे 24 hour clock में convert करना पड़ेगा 605 में हम 24 hour को add करेंगे ताके यह 24 clock के बराबर हो जाए आई एडिशन परफॉर्म करते है इसकी 0, 605, 24 और यह हम क्यों कर रहा है ताके यह 24 clock में convert हो जाए और हमें इसको minus करने में असानी हो यह बन चुकी है 30, 0, 5 और अब हम इसमें से subscribe कर सकते हैं बहुत असानी से 22, 55 को similarly यहां से हम borrow करेंगे यहां से जब हमने borrow किया इस borrow करने वाली condition को आप यहां लिख सकते है 60 minutes add करना यानिके इसके अंदर जब इसके अंदर हमने 60 minutes add किये तो हमाई पास answer आया 65 यह तो cancel हो गया और यह बना आपके पास 29 अब यहां से आप अपनी deduction परफॉर्म करें यह होगी आपके असल condition 65 minus 55 10 29 minus 22 7 7 hours 10 minutes आया इसका आपका journey journey time यहां पर जब आपने एक borrow कर लिया तो यह बचा आपके पास 29 यहां भी मैं यही calculation परफॉर्म कर रही हूं ताके यह आपको मजीद के लिए ली समझ में आ जाए इसके journey का time था वो था आपके पास 7 hours 10 minutes अब आप से यह कहा जा रहा है कि अगर train 35 minute जल्दी पहुँच जाए यानि कि इसका arrival time है यह इसमें से अगर हम यहां पर 35 minutes को minus कर देते हैं like this तो हमें यह पता चल जाएगा कि अगर यह 35 minutes जल्दी पहुँच जाए तो किस time पहुचेगी 35 minutes minus कर लें यहां से कुछ इस तरह से वही condition आती है आपके पास यह आपके पास 5 बचेगा जब आप add करेंगी इसमें 60 तो यह आपके पास 65 हो जाएगा 65 minus 35 आपके पास answer आएगा 30 और यहां से 5 यानि के इस condition में आपके पास arrival time आया पांच बच के 30 minutes पहले पहुच रही थी 6 बच के 5 minutes पर जब आपने इसमें 35 minutes minus कर दे क्योंकि आपके पूछ जा रहे हैं कि अगर यह 35 minutes जल्दी पहुच जाए यानि कि अपने time से 35 minutes earlier पहुच जाए तो आपके पास arrival time क्या होगा इस सिलसले में यह इस case में आपको अपने जो स्जा आपके तो आपके थी 5 स्जा इसे में Organisation से 25 minutes जल्दी थात्राणत्रान को साँ स्टत्राव में pagar even 5 सिल स्टत्राव यह 6th में रहीं थाणाप爍ने कि अपने जया कि अफछकाने थी 7th, 6th, 7th, 11 – 12th, 15, 12.